आज हम लोग आपकी कक्षा 12 में कवि जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित श्रद्धा मनु शीर्षक से कुछ पद्यांश दिए हुए हैं। आज हम लोग इसके 18वें पद्यांश की व्याख्या और इस पद्यांश पर आधारित आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। बहुत ही सरल है, यदि आप थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो सब कुछ समझ में आ जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इसके पहले भी हम लोगों ने इसके 17 पद्यांश देख चुके हैं और कहीं कोई समस्या नहीं आई है। ठीक है, लेकिन व्याख्या से पहले हम लोग हमेशा की तरह इस पद्यांश में जितने भी शब्द आए हैं पहले इन सभी शब्दों पर एक नज़र डालेंगे और यदि किसी का अर्थ कठिन है तो पहले उसका सरल अर्थ देखेंगे, उसके बाद हम लोग इसकी व्याख्या करेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले इसमें आए हुए सभी शब्दों के सरल अर्थ देख लेते हैं। जलधि, जलधि माने सागर या समुद्र, दोनों होता है, जो आपको अच्छा लगे एक ले लीजिए। ठीक है, के सरल है, कोई दिक्कत नहीं है, सागर के समुद्र के। फूटे मतलब फूट पड़े या फूट गए, यानी फूट पड़े फूट गए का मतलब निकलने लगा, पानी निकलने लगा, ऐसा लगा कि पूरी पृथ्वी पर ही समुद्र हो गया है, फूट पड़े। कितने, कितने मतलब बहुत सारे। उत्स माने स्रोत, स्रोत का मतलब होता है किसी चीज़ की उत्पत्ति का स्थान, स्रोत। ठीक है, द्वीप, द्वीप आपको पता है कि जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ टाइप के जो स्थान होते हैं उनको द्वीप कहते हैं भूगोल की भाषा में, है ना। तो द्वीप। कच्छप, कच्छप माने कछुआ, जो खोपड़ी वाला कछुआ होता है, कछुआ। ठीक है, डूबे मतलब डूबने लगे, डूबे मतलब डूबने लगे। उतराए मतलब उतराने लगे, है ना, तो डूबे उतराए मतलब डूबने उतराने लगे। किंतु, किंतु माने किंतु या लेकिन या फिर भी। वह, वह, वह का मतलब यहाँ पे जो श्रद्धा मनु है, तो श्रद्धा अपने और मनु के लिए संबोधित करती है, क्योंकि वो मानवता के प्रतीक हैं, तो वह अप, अपने दोनों लोगों के लिए करे। ठीक है, खड़ी रहे मतलब खड़े रहे, खड़े रहे। दृढ़ मूर्ति, देखिए दृढ़ का मतलब होता है कि विचलित ना होना, बिना विचलित हुए, बिना विचलित हुए। और मूर्ति सरल है, ठीक है, तो दृढ़ मूर्ति मतलब बिना विचलित मूर्ति के समान, बिना विचलित मूर्ति के समान। ठीक है, अभ्युदय माने उत्थान, अभ्युदय माने किसी का उत्थान करना, किसी का विकास करना, उन्नति करना। ठीक है, जो आपको अच्छा लगे ले लीजिए। का कर रही, तीनों शब्द सरल है, कोई दिक्कत नहीं। उपाय ये भी सरल ही है। ठीक है, तो सभी शब्दों के सरल अर्थ हो गए। अब हम लोगों को इसका संदर्भ, प्रसंग और व्याख्या जानना है। तो देखिए जरा सा, जो इसका संदर्भ है और प्रसंग है ना, वो नीचे प्रश्न में आया हुआ है, तो वहाँ पर हम लोग सीख लेंगे। यहाँ पर हम लोग इसकी व्याख्या सीखते हैं। तो देखिए एक बार मैं आपको इसकी व्याख्या विस्तार से बताऊंगा, जैसे आपको आपकी कक्षा में बताया जाता है वैसे बता बताऊंगा। ठीक है, और उसके बाद हम लोग एक एक शब्दों का प्रयोग करके भी इसकी व्याख्या को सीखेंगे, तो आप दोनों बार की व्याख्या को जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग पहले विस्तार से जानते हैं कि आखिर इस पद्यांश में है क्या। तो ध्यान से सुनिएगा। देखिए इस पद्यांश में है क्या कि पूरी पृथ्वी जलमग्न हो गई थी, आप पिछले कई पद्यांश से देखते आ रहे हैं, लेकिन अब पानी समाप्त हो गया है, पानी कम हो गया है, पानी ठीक है समाप्त सा हो गया है, लेकिन फिर भी जो मनु है वो बड़े निराश बैठे हुए हैं क्योंकि पूरी मानवता समाप्त हो गई है। वो बड़े निराश हैं, बड़े हतोत्साहित हैं, जीवन के प्रति उनमें कोई उत्साह है ही नहीं। ऐसे में श्रद्धा उनको आती है उनके पास और उनको समझाती है और उस समय की घटना का याद कराती है जब पूरी पृथ्वी पानी में डूबी हुई थी। तो वो कहती है कि हे मनु, जब पृथ्वी जलमग्न थी और ऐसा लग रहा था, कैसा लग रहा था, आ जाइए लाइन पर, जलधि के फूटे कितने उत्स, और तब ऐसा लग रहा था जैसे इस पृथ्वी पर समुद्र के पता नहीं कितने स्रोत फूट पड़े हैं। ऐसा लग रहा था जैसे चारों ओर केवल समुद्र ही समुद्र है। द्वीप कच्छप डूबे उतराए, और उस पानी में बड़े बड़े द्वीप कछुआ जैसे जीव जंतु भी डूबने और उतराने लगे थे। लेकिन किंतु लेकिन हे मनु, हम और आप, वह मतलब हम और आप उस समय भी दृढ़ मूर्ति के समान खड़े रहे, अविचलित हुए खड़े रहे, बिना घबराए खड़े रहे और हम लोग जिंदा बचे रहे मानवता के प्रतीक के रूप में। हम लोग मरे नहीं। मनु इस बात को क्यों भूल जाते हो कि जब पूरे द्वीप डूब रहे थे, कछुआ कच्छप जैसे जीव डूब रहे थे जो पानी में तैर सकते हैं, लेकिन तब भी हम लोग समाप्त नहीं हुए। मनु, हम लोग मानवता के प्रतीक के रूप में दृढ़ मूर्ति के समान खड़े रहे। और क्या अभ्युदय का कर रहे उपाय, और उस समय भी, उस विषम परिस्थितियों में भी हम लोग इस सृष्टि के उत्थान का, ये जो मानवता है उस सृष्टि के उत्थान का उपाय कर रही थी। ठीक है, यानी यहाँ पे श्रद्धा का कहने का आशय है मनुष्य कि महाप्रलय के बाद भी मानवता अपने अस्तित्व की रक्षा करने में विजयी रही है, वो जीत गई है। अगर मानवता हार जाती तो हम दोनों भी मर जाते, लेकिन हम दोनों जिंदा हैं, इसका मतलब है कि मानवता अपने अस्तित्व की रक्षा में विजयी रही है। अतः मनु, तुम स्वयं को अपनी निराशा से बाहर निकालो और समस्या का जो समाधान है उस पर आपको ध्यान केंद्रित करना चाहिए। यही इसकी व्याख्या है। ठीक है, चलिए अब हम लोग एक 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 शब्दों का प्रयोग करके इसकी व्याख्या को सीखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके शुरू में पहले थोड़ा सा आपको अपनी तरफ से जोड़ के लिखना पड़ेगा। आप अपनी तरफ से क्या जोड़ करके लिखेंगे, ध्यान से सुनिए। प्रस्तुत पद्यांश में श्रद्धा मनु से पृथ्वी के जलमग्न होने की घटना का उल्लेख करते हुए उन्हें समझाते हुए कहती है कि, अब आ जाइए पद्यांश पर।
कहती है कि हे मनु, जब महाप्रलय था, पृथ्वी पर पृथ्वी जलमग्न थी, उस समय ऐसा लग रहा था कि जल के पता नहीं कितने स्रोत फूट पड़े हैं, पूरी पृथ्वी पानी में डूबी हुई थी, बड़े-बड़े द्वीप, कछुआ जैसे जीव जंतु भी उस पानी में डूबने और उतराने लगे थे। किंतु हे मनु, उस समय भी हम और तुम मानवता के प्रतीक के रूप में दृढ़ मूर्ति के समान खड़े रहे और उस विषम परिस्थिति में भी हम इस सृष्टि के उत्थान का, अर्थात मानवता इस सृष्टि के उत्थान का उपाय कर रही थी। फिर आपको अपने से जोड़ के लिखना है, अर्थात कहने का आशय यह है कि श्रद्धा मनुष्य कहती है, महाप्रलय के बाद भी मानवता अपने अस्तित्व की रक्षा करने में विजयी रही है। इसलिए हे मनु, तुम स्वयं को निराशा से बाहर निकालो और आने वाली समस्याओं पर ध्यान केंद्रित करते हुए उन समस्याओं को हल करने का प्रयास करो और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए अब हम लोग इसका काव्य सौंदर्य और इस पर आधारित प्रश्नों को हल करना सीखते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसका काव्य सौंदर्य देख लेते हैं। तो देखिए, यदि रस की बात की जाए तो इसमें शांत रस है। यदि छंद की बात की जाए तो यह सोलह मात्राओं का श्रृंगार छंद है। यदि अलंकार की बात की जाए तो इसमें एक मात्रा अलंकार अनुप्रास अलंकार है। यदि भाषा इसकी देखी जाए तो खड़ी बोली है। शैली इसकी प्रबंधात्मक है। गुण इसमें प्रसाद है। और यदि शब्द शक्ति की बात की जाए तो शब्द शक्ति इसमें अभिधा है। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग अनुप्रास अलंकार कहाँ पर है कविता में देख लेते हैं, क्योंकि अलंकार से प्रश्न अलग से भी पूछा जाता है। तो अब आप देखिए यहाँ पर ऐसा कौन सा शब्द है जो एक से अधिक बार आया है, तो आपको अपने आप पता चल जाएगा। ठीक है, तो देखिए अब यहाँ जब आप आते हैं तो है का कर, क और क की पुनरावृत्ति है तो अनुप्रास अलंकार है। ठीक है, चलिए अब इस पद्यांश पर आधारित पूछे जाने वाले प्रश्नों को हल करना सीखते हैं। सबसे पहले आप प्रश्न की सूचना पढ़ लीजिए कि प्रश्न किस तरह से पूछता है। तो देखिए प्रश्न इसी तरह से पूछता है, उपर्युक्त पद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक है, और आपके बोर्ड के पेपर में इसी तरह से पांच प्रश्न रहेंगे। मैं बार-बार आपको बताता हूं कि वो पांच प्रश्न इसमें से भी हो सकते हैं, इससे अलग भी हो सकते हैं, क्योंकि देखिए एक पद्यांश पर पच्चीसों तीसों प्रश्न बन सकते हैं। अब पेपर बनाने वाला क्या प्रश्न बनाएगा ना तो आपको पता है ना मुझे पता है, लेकिन इतना ज़रूर है कि यदि आपने संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और काव्य सौंदर्य अच्छी तरीके से समझ लिया है तो कोई भी प्रश्न बनाए गारंटी है कि आप उसका उत्तर लिख लेंगे, क्योंकि सभी प्रश्न इन्हीं चार चीज़ों पर आधारित होते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर जो चार प्रश्न हैं हम लोग उनको हल करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए पहले हम लोग प्रश्न को पढ़ लेते हैं।
प्रश्न है, श्रद्धा जल प्लवन की घटना का, यानी जो पृथ्वी पानी में डूबी हुई है उस घटना का उल्लेख क्यों करती है? तो मैंने बताया कि उनकी निराशा को दूर करने के लिए करती है, लेकिन लिखेंगे कैसे, चलिए देखिए। आप उत्तर डालेंगे और उत्तर डाल करके लिखेंगे, जल प्लवन की घटना का उल्लेख श्रद्धा मनु को समझाने के लिए कर रही है कि जब जल प्रलय के कारण पूरी पृथ्वी जल में डूबी हुई थी, तब भी मानवता की रक्षा के लिए नव प्रयास जारी थे। इसलिए हे मनु, तुम्हें स्वयं को असहाय न समझकर समस्या के समाधान के लिए ध्यान को केंद्रित करना चाहिए। ठीक है, और इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। दूसरा प्रश्न आपसे पूछ रहा है, प्रलय काल के संदर्भ में श्रद्धा ने क्या कहा? तो कुल मिलाकर के जो ऊपर का प्रश्न था सेम वैसा ही है, थोड़ा बहुत बदलेगा। तो देखिए आप क्या लिखेंगे, उत्तर डालेंगे और लिखेंगे, प्रलय काल के संदर्भ में श्रद्धा ने कहा कि प्रलय के समय चारों ओर पानी भरा हुआ था, समुद्र के अनेकों स्रोत फूट गए थे। ऐसी दशा में द्वीपों समेत कछुआ तथा अन्य जीव जंतु डूबने और उतराने लगे थे। प्रलय काल के संदर्भ में तो यही तो उन्होंने कहा कि पूरी पृथ्वी ऐसा लग रहा था कि कई समुद्र वहाँ पर आ गए हों, कछुआ, द्वीप ये सब डूबने लगे थे, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत पद्यांश का संदर्भ एवं प्रसंग लिखिए। तो चलिए हम लोग संदर्भ और प्रसंग लिखते हैं। सबसे पहले आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी। आप देखिए, यदि आप आर्ट के विद्यार्थी हैं तो हिंदी लिखेंगे, अगर आप विज्ञान वर्ग के छात्र हैं तो आप सामान्य हिंदी लिखेंगे। ठीक है, तो दो में से आपको जिस भी साइड के हों वो लिख लीजिएगा। अब एक चीज़ यहाँ पर देख लीजिए, मान लीजिए कि आ, साइंस वाला सामान्य हिंदी लिखना भूल जाता है, वो हिंदी लिख देता है, तो बहुत घबराने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो सामान्य हिंदी के काव्य खंड में संकलित श्रद्धा मनु शीर्षक से अवतरित है। ठीक है, इसके रचयिता कवि जयशंकर प्रसाद जी हैं। ठीक है, और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। अब ध्यान आपको क्या देना है, देखिए जो हिंदी है, या यदि आप सामान्य हिंदी साइंस वाले हैं लिखते हैं तो इसको सिंगल इन्वर्टेड कामा में लिखिएगा और कोशिश कीजिए कि आप काले रंग की पेन से लिखिए। ठीक है, जो पाठ का शीर्षक है इसको भी आप सिंगल इन्वर्टेड कामा में रखेंगे और काले रंग की पेन से, तो आपका संदर्भ अच्छा दिखेगा। बस मान लीजिए आप एक ही पेन से लिखते हैं तो कोई समस्या थोड़ी है, हाँ, लेकिन इन चीज़ों को सिंगल इन्वर्टेड कामा में आपको लिखना ही पड़ेगा। ठीक है, ये तो ये आप नहीं बदल सकते, सिंगल इन्वर्टेड कामा में रख लिखना पड़ेगा। अगला है शीर्षक से अवतरित है। आ, उसके बाद जयशंकर प्रसाद जी ये है, ये जो लेखक का नाम होता है, अगर गद्यांश है और पद्यांश है तो जो कवि का नाम होता है इसको भी आप सिंगल इन्वर्टेड कामा के अंदर ही रखेंगे, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको संदर्भ लिखना आ गया होगा। चलिए अब प्रसंग की बात करते हैं। देखिए आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और आपको पता है कि प्रसंग में वही चीज़ लिखते हैं जो कविता या पद्यांश में दिया होता है। तो देखिए आप प्रसंग पढ़ेंगे ना तो आपको खुद ही पता चल जाएगा, हाँ कविता में तो हम लोगों ने यही पढ़ा है। तो देखिए प्रस्तुत पद्यांश में श्रद्धा मनु से कर्मशील बनते हुए मानवता का उत्थान करने और प्रसन्नतापूर्वक जीवन जीने की सीख देती है, ठीक है। और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। चौथा प्रश्न आपसे पूछ रहा है, पद्यांश में आए शब्द दृढ़ तथा निरुपाय के विलोम मतलब उल्टा शब्द लिखिए, विलोम शब्द लिखिए। अब आप लिखेंगे कैसे, देखिए आप उत्तर डालेंगे, एक तरफ शब्द लिखेंगे, दूसरे तरफ विलोम लिखेंगे। तो शब्द की जगह पे देखिए ये जो शब्द आए हैं, ये जो शब्द आए हैं यहाँ पर लिख लेंगे शब्द, उसके बाद इसका उल्टा विलोम इस तरफ लिखेंगे। तो दृढ़ का उल्टा हो जाएगा विचलित। देखिए दृढ़ मतलब होता है जो विचलित ना हो, तो उल्टा हो जाएगा विचलित। इसको आप शिथिल भी कह सकते हैं, लेकिन चूंकि यहाँ पे मनुष्य की बात आई है, मनुष्य दृढ़ है, तो आप इसका विचलित लिखेंगे, ठीक है। यदि निरुपाय की बात करें तो निरुपाय का मतलब है जिसका कोई उपाय ना हो, बिना उपाय के, तो उसका उल्टा हो जाएगा जो उपाय, उपाय, ठीक है। तो इस तरह से आप लिखेंगे। आपको ध्यान देना है कि प्रश्नों के उत्तर को लिखने में थोड़ा सा सफाई रहे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो आप लिखेंगे कैसे, उत्तर डालेंगे, पहले हेडिंग डालेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या, ठीक है। उसके बाद डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश में श्रद्धा मनु से पृथ्वी के जलमग्न होने की घटना का उल्लेख करते हुए उन्हें समझाते हुए कहती है कि, इतना आपको अपनी तरफ से जोड़ के लिखना है। जब इतना हम अपनी तरफ से जोड़ लेते हैं ना तो हमारी व्याख्या थोड़ा सा सुंदर लगने लगती है। तो आप इतना अपनी तरफ से जोड़िएगा, उसके बाद जहाँ पर लाइन खींची है उसकी व्याख्या आप अपने से लिख दीजिएगा, जैसे मैंने बताया है, जैसे जैसे मैंने बोला है ना वैसे वैसे आप लिख देंगे तो वो व्याख्या पूरी हो जाएगी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बात आपको समझ में ज़रूर आई होगी।